नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ। दोस्तों, आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे आलू के छिलके से पाएँ मजबूत बाल और खूबसूरत स्किन एवं इसके अन्य फायदे। आलू के छिलके को बेकार ना समझें दोस्तों, अब इससे पाएँ मजबूत बाल और खूबसूरत स्किन। हर किचन में सब्जियों की टोकरी में एक चीज़ जो ज़रूर मौजूद होती है वो है आलू। जी हाँ दोस्तों, चाहे खाना हो या ब्यूटी फ़ायदे, आलू की ये खासियत किसी से नहीं छिपी है। लेकिन सिर्फ आलू नहीं, इसके छिलके के भी कई फ़ायदे हैं दोस्तों। जी, इस छिलके को आप बेकार समझकर फेंक देते हैं, वो आपकी स्किन और बालों के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। यहाँ जानिए आप सभी आज कि छिलके के फ़ायदे क्या-क्या हो सकते हैं दोस्तों। हल्दी के पेस्ट में आलू का छिलका रात भर भिगो कर रखें। जी हाँ दोस्तों, हल्दी के पेस्ट में आलू का छिलका रात भर भिगो कर रखें, अगली सुबह इसे चेहरे पर रगड़ें, इससे आपकी रंगत निखर जाएगी दोस्तों। हल्दी और थोड़ा पानी मिलाकर पेस्ट तैयार कर लें। अब आलू के छिलके को रात भर इसमें भिगो कर रखें। अगली सुबह इसे निकाल कर अपने पूरे चेहरे पर रगड़ें। 20 से 25 मिनट बाद इसे धो लें दोस्तों, आपके चेहरे की रंगत निखर जाएगी। आलू के छिलकों को ऑलिव ऑयल में एक से दो घंटे तक भिगो कर रखें। इसे चेहरे पर कुछ मिनटों तक रगड़ें, फिर धो लें। जी हाँ दोस्तों, इससे आपका चेहरा खिल उठेगा, चेहरे के डार्क स्पॉट को करेगा ये खत्म। जी हाँ, कुछ आलू के छिलकों को ऑलिव ऑयल में एक से दो घंटे तक भिगो कर रखें। अब इस छिलके को अपने चेहरे पर दो से तीन मिनट तक हल्के हाथों से रगड़ें। दस मिनट बाद इसे रुई से पोंछकर गुनगुने पानी से धो लें। आपके चेहरे की रंगत निखरेगी, चेहरे के डार्क स्पॉट ख़त्म हो जाएंगे दोस्तों। टैनिंग दूर करने के लिए, जी हाँ दोस्तों, अगर आपको टैनिंग की समस्या हो तो बस एक आलू का छिलका लें और इसे अपने प्रॉब्लम एरिया पर रगड़ें। दस मिनट बाद इसे धो लें। आप चाहें तो टमाटर और आलू के छिलके को मिलाकर पीस लें और इस्तेमाल करें, आपको लाभ होगा दोस्तों। बालों को बनाएं मजबूत। जी हाँ दोस्तों, आलू और इसके छिलके में काफ़ी मात्रा में पोटेशियम, कैल्शियम और विटामिन ए, बी और सी मौजूद होता है, जो बालों को मजबूत बनाने में मदद करते हैं। आलू के छिलके को पीस लें। अब इसे निचोड़ कर इसका रस निकाल लें। पाँच मिनट तक इससे अपने स्कैल्प का मसाज करें। दस मिनट ऐसे ही छोड़ दें और फिर इसे धो लें। इससे आपके बाल बनेंगे मजबूत दोस्तों। अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप आलू का छिलका लें और इसे अपने पूरे चेहरे पर अच्छी तरह रगड़ें। थोड़ी देर बाद इसे धो लें दोस्तों, आपको लाभ होगा।
डार्क सर्कल और झुर्रियों को करे ये खत्म। जी हाँ, आलू का छिलका लें और इसे अंडर आई एरिया, आँखों के नीचे और चेहरे पर अच्छी तरह रखें। थोड़ी देर बाद इसे धो लें, आपको अवश्य लाभ होगा दोस्तों। तो देखा दोस्तों आप सभी ने कि आलू के छिलके से हम कितने सारे लाभ उठा सकते हैं। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे दोस्तों कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।